झारखंड में आतंक का पर्याय बन चुके PLFI के सुप्रीमो दिनेश गोप को गिरफ्तार कर लिया गया है। दिल्ली से उसे रांची ले आया गया है। शाम साढ़े पांच बजे कड़ी सुरक्षा के बीच बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से बाहर लाया गया। दिनेश गोप पर झारखंड पुलिस ने पच्चीस लाख रुपए का इनाम घोषित कर रखा था। एन आई ए ने भी उस पर पांच लाख रुपए का इनाम रखा था। तरह उस पर कुल तीस लाख रुपए का इनाम था। बताया जा रहा है कि इस खूंखार नक्सली को पड़ोसी देश नेपाल से गिरफ्तार किया गया है। राष्ट्रीय जांच एजेंसी एन आई ए ने उसे नेपाल से पकड़ा है। हालांकि इस बात की अभी तक पुष्टि नहीं हुई है कि दिनेश गोप को कहां से गिरफ्तार किया गया।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।